यह मा गंग्य दोस्तों दोस्तों चैनल एवी के में आपका फिर वह Genau स्वागत है और आज हम हरदवार में फिर आए हैं और आज हरदयार के उस मंदिर में चलेंगे दोस्तों जहां दस महा विद्याओं के सिद्पीट मा दच्छल काली मंदिर में भक्तों की हर मनो कामना पूरी होती है जिया दोस्तों आज हम उस मंदिर में मा काली के दर्सन करेंगे जो बहुती कुपसूरत बना हुआ है और जहां पर हर भक्त की मुराद पूरी होती है अक्सर मंदिरों के नाम बहां इस्ताफित भगवान की मूर्ति या फिर उस जगा के खास के आधार पर या फिर मंदिर के प्रिवेश द्वार पर रखा जाता है लेकिन हरिद्वार में एक ऐसा मंदिर है जिसमें माता की मूर्ति का मुक तो पूरब दिसा की और है यानि की जो फेस है वो पूरब दिसा की और है लेकिन मंदिर का नाम दच्छल काली मंदिर है अगर आप भी किसी धार्मी के आत्रा के प्लान बना रहे हैं और जगा की तलास कर रहे हैं तो आप हरिद्वार के इस अद्व दच्छल काली मंदिर का दरसन करने जरूर आएं तो चलिए दोस्तो हम माद दच्छल काली मंदिर के यह और परिस्तान करते हैं और आपको भी माद दच्छड काली के आपको दर्शन कराते हैं दोस्तों पहुँच चुके हैं माद दच्छड काली के मंदिर के मुख्यद्वार पर और यहां से आप राइट एंड की तरफ जाएंगे तो दच्छड काली मंदिर पढ़ेगा और इधर की स्वेट जाएंगे तो कार आपको चर्डी देवी का मंदिर पढ़ेगा आप कोई से भी मंदिर पर जा सकते हैं जहां पर आपको आराध ना करनी है आप बहां जा सकते हैं यहां सामने आप देखना दोस्तों मावागवती परशाद है यह वह बहुत सारा परशाद की दुकाने हैं आप यहसे परशाद ली सकते हैं और यह सामने है दच्छट कालीन-मा का मंदिर चलिए हम अंदर चलते हैं और यहाँ से आपको दिखाईंगे अंदर ले जाकर मा के दर्शन करवाई गे Thisciğim करेंगे दोस्तों साम का समय है और यह मुस्खे माने दुस्ट में चाले हैं दो क्यूकर बाउस पहुंचडा सकता है और अगर आपके पास दर्शन करते हैं यह वहातों सरदालू है रहे हैं तो देख गार जली हैं तो पार आज हुआ है न दे कितना खुद्य बन कुछात बनुआ है और है और यहाँ से देखे दूस्तों काफी अच्छा लग रहा है यह बहुत नको सांति मिल रही है कहते हैं कि अब जबी भी जीवन में कोई दुखी हो या फिर इंसान को कोई प्रावलम हो अपने सच्चे मन से मा के मंदिर में जाकर आज़ाद करें तो कुछ मिले ने मैंन को सांथी जरूर मिल जाती है। लिए मंधिर में जाती है , तो सोचो मा के मंदिर में जाकर आपके दुखों का निवारन हो सकता है इसलिए दोस्तों आप जब भी आए तो मा दच्छल काली मंदिर में जरूर आए हरदवार अगर आते हैं तो हम मंदिर चलते हैं आप देखेगा यहां कितने सारे श्टिकल लगे हुए हैं जिस पे लिख चल रही है लेकिन हम जब आए हैं तो हम मा के दर्शन के वेगे नहीं जाएंगे अभी हम थोड़ा सा बेट कर लेते हैं फ्रेंट्स मंदिर काफी अच्छा वन हुआ है और बहुत कुप्सूरत है सच्वी यहां पर बहुत मन लग रहा है और बहुत अच्छा भी लग रहा ह है दोस्तो हम मंदिर में सामके समय आये हैं तो यहां पर भी मा के परशार चड़ा जा रहा है इनकी भोग लगाया जा रहा है और यहां पर बहुत सरदालों है जो मा के दर्शन कल्ले के लिए त्यार बैटे हैं और यह हैं मंदिर के मुख्य पुजारी विवेक कमारपंडे पुजारी जिनकी साथ हमेशा security रहती है और मा काली की इन पर किरपा हमेशा बनी रहती है मुकहे मंदीर के ञुम Yeyopar क्पांडे जो मंधीर की जो पुजारी वह है वो यही है अरि इनकी बिएक कुमार Σ्था कहते हैं कि अगर और सच्चे मन से की गई मा की पूजा अर्चना और मा की शक्ति ही मनुश्य का जीवन बदल सकती है। यानि संसार में वही व्यक्ति सवलता की और बढ़ता है जो मा भागवाती की आराधना सच्चे मन से करते हैं। दोस्तों पुजारी जी के साथ हमेशा सेक्रेटी गाट तो रहते हैं यह अपनी सरधालू को यानि क्याने वाले मंदिर में जितने सरधालू उनको बहुत अच्छे ची बाते ग्यान की बाते सुनाते हैं और अभी आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर मा का जो दरवार है वो हैं बलकि पूरवगी हो रहे हैं लेकिन गंगा यहां दश्च्छुर के तरह बहती हैं इसलिए इस पीट को दश्च्छुर काली मंदिर के के नाम से जाना जाता है तो दोस्तो अभी आप देख रहे हैं सामने मा दश्च्छुर का दरवार यह खुल चुगा है और अभी चाहेंगे या फिर कभी हरिद्वाल में आएंगे तो दश्रकाली मंदिर में जरूर आएं यह बहुत ही सच्चा मंदिर है यहां हर किसी की विस्पूरी की होती है जो भी श्रुदालों यहां पर मा के मंदिर में आके अपने सर को जुगाता है नवाता है तो उनकी हर्मनों कमन पूरी होती है दोस्तों मा के राइट हैंड में एक छोटा सा मंदिर और है जो है सेशनाग जी का भगवान शिव का वहां शिवलिंग है और वहां सेशनाग जी बराजमान है चलिए आप में साथ चलिए हम इधर को आगए यह देखेगा यहां पर भुलिनात के नंदी जी सेशनाग जी बैठे हैं इनकी यहां पर बहुत माननेता है कहा जाता है कि कोई भी सिर्दालों यहां पर आए और सच्चे मन से इनको जलवी शेक या फिर दूद भी शेक करें तो उसकी हर मनों कामना पूरी होती है और उसकी जितने जीवन में दुख होते हैं सब दूर हो ज आपको दिखा देते हैं यह इदर से हम जाएंगे तोड़ा पीछे की साइड है यहां पे जब नवरात्री में पूजा वगरा होती है तो यह बहुत बड़ा हावन कहा जाता है अब मा के लिए बहुत बड़ी पूजा रखी जाती है दोस्तों मा के मंदर के पीछे देखा ज अंदर है और हम इसका थोड़ा जब यहां पर रहें तोड़ा पीछे करने तारह देख लेते हैं सच में यहां बहुत ही मन लग रहा है आप रच्छल काली मंदिर जरूर आए साम का समय है शूर्य च्छिपता जा रहा है और इसके पीछे आप देखने के यहां पर मा गंगा साथ मैं तो माँ गंगा का पावन शीतल जलवी यहां पर द्च्छल काली मंदिर के पीछे बह रहा है तो दोस्तों पीछे करना यह वह देख़ के निवेदन थी दोस्तों कर लिए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथी बल ऐकन कर बैपना सब जरूर हां द् कर लें ताइकि हमारी आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिल सकें और दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज कमेंट करना बिल्कुल न भूलें और प्यार से लिखें जय माता दी या फिर जय मागंगे और दचलकालीन मा की किरपा आप सब पर बनी रहे और दोस्तों अब हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए जय माता दी